Hello everyone, TikLES ACADEMY YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम स्टडी करेंगे how to find resultant of the force system by graphical method, और आज हम इसका 5th problem सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन में लिखा है a concurrent force system shown in figure, find graphically the resultant of this force system. तो क्वेश्चन में ये जो डायग्राम दिया है, ये जो फोर्स सिस्टम दिया है, इसमें टोटल तीन फोर्सेस दिए हैं और ये तीनों फोर्सेस एक सिंगल पॉइंट से पास हो रहे। इट मींस ये एक कॉन्करेंट कोप्लानर फोर्स सिस्टम है और ये फोर्स सिस्टम का हमें रिजल्टेंट फाइंड आउट करने के लिए कहा है और ये हमें ग्राफिकली सॉल्व करना है। इट मींस हमें इसको ग्राफ पेज का यूज करके सॉल्व करना है। वैसे कोई भी फोर्स सिस्टम का रिजल्टेंट फाइंड आउट करने के लिए दो मेथड होते हैं। पहला होता है एनालिटिकल मेथड और दूसरा होता है graphical method. एनालिटिकल मेथड माने वो जिसमें आप बुक के ऊपर पर्टिकुलर प्रॉब्लम को कैलकुलेटर का यूज करके सॉल्व करते हैं, और GRAPHICAL METHOD माने वो जिसमें आप पर्टिकुलर प्रॉब्लम को ग्राफ पेज का यूज करके सॉल्व करते हैं। वैसे इस टाइप के फोर्स सिस्टम का रिजल्टेंट एनालिटिकली कैसे फाइंड आउट करना, उसके ऊपर ऑलरेडी हमने इसके पहले नंबर ऑफ वीडियोस अपलोड किए थे, वो वीडियोस आप देख लीजिएगा, आपको एनालिटिकली प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना वो समझ में आ जाएगा। लेकिन आज का ये प्रॉब्लम हमें ग्राफिकली सॉल्व करना है, तो चलो फाइनली प्रॉब्लम सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो ये हमने ग्राफ बुक ले लिया है और ग्राफ बुक के लाइनिंग वाले पेज पे हमने गिवन क्वेश्चन को लिख लिया है और अब लेफ्ट साइड में इट मींस ग्राफ पेज में हमें इसका सॉल्यूशन ड्रॉ करना है। अब सॉल्यूशन ड्रॉ करते समय आपको टोटल दो डायग्राम्स ड्रॉ करना होता है, एक रहेगा स्पेस डायग्राम और दूसरा रहेगा वेक्टर डायग्राम। तो चलो हम सबसे पहले स्पेस डायग्राम बनाएंगे। स्पेस डायग्राम एक्चुअल एंगल्स का यूज करके ड्रॉ करना होता है। तो पहला फोर्स 1000 न्यूटन का है, वो राइट साइड जा रहा है, तो हम पहला फोर्स शो करेंगे 1000 न्यूटन का फोर्स जो हॉरिजॉन्टली राइट साइड जा रहा है और वो एज इट इज शो करना है। उसका लेंथ आप कितना भी लो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे टोटल तीन फोर्सेस शो करना है। और दूसरा फोर्स देखो वर्टिकली ऊपर जा रहा है 2000 न्यूटन का, तो ये हम वर्टिकली ऊपर ऐसा 2000 न्यूटन का फोर्स शो करेंगे और फोर्स के डायरेक्शन जो क्वेश्चन में है वही शो करेंगे। तीसरा फोर्स 1500 न्यूटन का है, ये 60 डिग्री से इंक्लाइंड है। देखो प्रोटेक्टर हमने रखे और 60 डिग्री का आपको एंगल मेजर करना है और ये एंगल 2000 न्यूटन फोर्स से मेजर करना है, ये बात ध्यान में रखो। 2000 न्यूटन से 60 डिग्री है, देखो ऊपर से 60 डिग्री तो नीचे से क्या हो जाएगा, नीचे से एंगल 30 डिग्री का हो जाएगा। तो ये देखो हमने यहाँ पे, आ, एंगल यहाँ पे मार्क कर लिए और यहाँ पे फोर्स हम शो करेंगे, कितना फोर्स है, 1500 न्यूटन का फोर्स, और एंगल भी हम शो कर लेंगे यहाँ पे 60 डिग्री का। और फाइनली फिर ये स्पेस डायग्राम कंप्लीट हो जाएगा और फिर हम इसके अंदर सेक्शन लेंगे। सेक्शन के लिए आपको बॉयज नोटेशन का यूज करना होता है। सेक्शन आप क्लॉकवाइज दो या एंटी क्लॉकवाइज दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, आप कहीं से भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो ये हमने फाइनली, तीनों फोर्सेस यहाँ पे शो कर लिए हैं और सेक्शन के तौर पे ये हम सबसे पहले लेंगे सेक्शन ए। ये देखो, ये हमने लिया सेक्शन ए, then ये हमने लिया सेक्शन बी और ये लिया सेक्शन सी। यही सेक्शन का यूज करके अब हम ड्रॉ करेंगे। तो अब हमें वेक्टर डायग्राम ड्रॉ करना है, उसके लिए यही सेक्शन एबीसी का यूज करना है। तो वेक्टर डायग्राम के लिए स्केल लेना जरूरी है। तो देखो फोर्सेस क्या दिए हैं, 1000, 2000, 1500 ऐसे फोर्सेस दिए हैं। तो वेक्टर डायग्राम के लिए हम स्केल लेंगे 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 500 न्यूटन। स्केल क्या लेना ये पूरा चॉइस आपका होता है। तो ये देखिए 1 सेंटीमीटर इक्वल्स टू 500 न्यूटन का हमने स्केल ले लिए। और अब वेक्टर डायग्राम ड्रॉ करना शुरू करते हैं। तो हम सेक्शन ए से स्टार्ट करेंगे। तो ये हमने कहीं पे भी यहाँ पे वेक्टर डायग्राम के लिए यहाँ पे कहीं पे भी एक पॉइंट हमने ले लिए, पॉइंट ए, ठीक है। और अब देखो स्पेस डायग्राम में देखो ए टू बी आपको पहले जाना है और बीच में ये 1000 न्यूटन का फोर्स है। देखो हम ए टू बी ट्रेवल करेंगे, देखो ए से बी और बीच में 1000 और ये 1000 कहाँ जा रहा है, राइट साइड में जा रहा है। तो हम ए टू बी ऐसा वेक्टर बनाएंगे जो राइट साइड में हम शो करेंगे और आ, उसका लेंथ रहेगा 2 सेंटीमीटर, क्योंकि स्केल के अकॉर्डिंग 1 सेंटीमीटर माने 500 न्यूटन है, तो 2 सेंटीमीटर माने 1000 न्यूटन हो जाएगा। तो ये देखिए हमने ए बी वेक्टर यहाँ पे शो किए, ए टू बी हमने यहाँ पे शो किया है, 2 सेंटीमीटर का वेक्टर बना लिए। और अब बी टू सी देखो स्पेस डायग्राम में बी टू सी क्या है, बीच में 2000 न्यूटन है और वो वर्टिकली ऊपर जा रहा है। बी टू सी 2000 न्यूटन, तो स्केल के अकॉर्डिंग वो हो जाएगा। देखो यहाँ पे हमें बी से हमें ऊपर वेक्टर शो करना है और स्केल के अकॉर्डिंग वो हो जाएगा 4 सेंटीमीटर, क्योंकि 500 न्यूटन का 1 सेंटीमीटर है तो 2000 न्यूटन का 4 सेंटीमीटर हो जाएगा। तो हमने बी से 4 सेंटीमीटर ऊपर हमने पॉइंट मार्क कर लिए और यहाँ पे हम बीसी वेक्टर हम शो कर रहे हैं। ये देखिए 4 सेंटीमीटर का बीसी वेक्टर, ठीक है। और इस तरह से देखो ए टू बी पहले हमें जाना था तो हमने A to B 2 centimetre बना लिए, बी टू सी वर्टिकली ऊपर जाना था तो हमने B to C 4 centimetre बना लिए। और अब सी टू ए देखो सी टू ए बीच में 1500 न्यूटन का फोर्स है, तो आपको सी पे इंक्लाइंड 1500 न्यूटन के लिए आपको एक वेक्टर ड्रॉ करना पड़ेगा। देखो हमने यहाँ पे प्रोटेक्टर सी के ऊपर वर्टिकली सेट कर लिए और आपको ऊपर से 60 डिग्री का एंगल लेना है, ठीक है। वो एंगल 60 डिग्री ऊपर से आपको काउंट करना है, ये बात ध्यान में रखो। तो 60 डिग्री का एंगल हमने मार्क कर लिए और यहाँ पे हम वेक्टर बनाएंगे। कितने सेंटीमीटर का ये वेक्टर रहेगा, तो ये रहेगा 3 सेंटीमीटर का वेक्टर, क्योंकि 500 न्यूटन के लिए 1 सेंटीमीटर है तो 1500 न्यूटन का 3 सेंटीमीटर बनेगा। तो ये हम 3 सेंटीमीटर का वेक्टर यहाँ पे शो कर रहे हैं। लास्ट जो पॉइंट रहेगा उसको हम दे देंगे ए डैश। तो ए टू बी हो गया, then B to सी हो गया देखो, और लास्ट में फिर सी टू ए वो भी हो गया और वो 1500 न्यूटन और वो इंक्लाइंड हो गया। तो इस तरह से हमने ये आ, सभी वेक्टर शो कर लिए। और अब क्या करना है, पहला पॉइंट ए और लास्ट पॉइंट ए डैश, इसको हम ज्वाइन करेंगे। ए ए डैश को ज्वाइन करने से हमें क्या मिलता है, हमें रिजल्टेंट मिलता है। तो देखो ये हमने ए ए डैश को ज्वाइन कर लिए और यहाँ पे हमें रिजल्टेंट का डायरेक्शन शो करना है। ये वेक्टर के अपोजिट में शो करना होता है। देखो वेक्टर का direction A to B, B to C और सी टू ए डैश ऐसा है, तो इसके अपोजिट में हमें रिजल्टेंट का डायरेक्शन शो करना है। रिजल्टेंट जो है वो डॉटेड लाइन के ऊपर हमें शो कर रहे हैं और उसका डायरेक्शन देखो हम शो करेंगे। डायरेक्शन हमेशा, ये बात आपको कभी भी ध्यान में रखना है कि GRAPHICAL METHOD में रिजल्टेंट का direction opposite to the vectors आपको शो करना होता है, तो हमने वो शो कर लिए। और अब ये रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड क्या है, उसका एंगल क्या है, वो हमें अब लाइनिंग वाले पेज पे सॉल्यूशन के तौर पे लिखना है। तो ये हम लिखेंगे लाइनिंग वाले पेज पे from the graph length of A A dash. देखो ये हम स्केल से चेक करेंगे कि ए ए डैश के बीच में लेंथ क्या है, तो ये हमने चेक कर लिया है और हमें मिल चुका है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे length of A A dash that is 7.2 centimetre. लेकिन हमें अगर रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करना है तो हमें इसको स्केल से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो ये हम फार्मूला यहाँ पे मेंशन करेंगे, रिजल्टेंट को आर से शो करेंगे और इसका फार्मूला है resultant R equals to length of A A dash into scale, scale से मल्टीप्लाई करना है। तो हम यहाँ पे आ, करेंगे मल्टीप्लिकेशन 7.2 इंटू स्केल कितना है, तो स्केल था 500 न्यूटन का, देखो हमने लिखा था 500 न्यूटन का स्केल, तो हम यहाँ पे 7.2 को 500 न्यूटन से मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइनली हमें यहाँ पे रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड मिल जाएगा। तो ये हम रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड लिख रहे हैं 3600, दैट इज 3600 न्यूटन। और अब ये रिजल्टेंट का एंगल हम इसको कहेंगे एंगल थीटा, और ये थीटा हमें वेक्टर डायग्राम में मेजर करना पड़ेगा प्रोटेक्टर से। देखो ये जो रिजल्टेंट है, ये रिजल्टेंट का जो एंगल हॉरिजॉन्टल के साथ जो होगा उसी को कहेंगे एंगल थीटा। देखो हॉरिजॉन्टली एंगल हमने शो किए थीटा, और ये प्रोटेक्टर से हम चेक करेंगे, प्रोटेक्टर आपको हॉरिजॉन्टली सेट करना है। तो ये देखिए ये हमने एंगल मेजर कर लिया है और ये कुछ 50 डिग्री आ रहा है, तो ये हम यहाँ पे लिखेंगे दैट इज 50 डिग्री का एंगल। तो फाइनली क्वेश्चन में जो रिजल्टेंट का magnitude direction position find out करने की बात हो रही थी बाय यूजिंग GRAPHICAL METHOD, तो ये हमने आ, सब कुछ फाइंड आउट कर लिए। रिजल्टेंट का मैग्नीट्यूड है 3600 न्यूटन, रिजल्टेंट का एंगल है 50 डिग्री और रिजल्टेंट का डायरेक्शन और पोजीशन हमने वेक्टर डायग्राम में शो कर लिया है। इस तरह से ये सॉल्यूशन कंप्लीट हो गया। उम्मीद करते हैं कि ये सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा। ये सॉल्यूशन आपको अपनी ग्राफ बुक में भी ड्रॉ करके देख लेना चाहिए। ये था आज का रिजल्टेंट बाय GRAPHICAL METHOD का प्रॉब्लम नंबर 5। इसके पहले जो हमने इसके 4 प्रॉब्लम्स लिए थे वो भी आपको स्टडी कर लेना चाहिए, और इसके आने वाले वीडियोस में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम्स कवर करेंगे ताकि इसकी अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.